तो जैसे अभी बाइंडिंग एनर्जी की बात की कि बाइंडिंग एनर्जी क्या होती है, एक टर्म इसके अंदर आता है binding energy per nucleon. Binding energy को बी से दिखाया, पर न्यूक्लियॉन का मतलब जितने भी न्यूक्लियॉन है उनकी संख्या से डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो टोटल बाइंडिंग एनर्जी को अगर नंबर ऑफ, जैसे बाइंडिंग एनर्जी मान लीजिए 100 है और नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन 10 है, तो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन जो आती है वो 100/10 आ जाएगी। पर न्यूक्लियॉन जो बाइंडिंग एनर्जी है वो क्या होगी, तो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। और बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन जो है वो किसी भी न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी से जुड़ा हुआ एक टर्म है। मैं आपको इसका कंसेप्ट समझाता हूं। जैसे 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 न्यूक्लियस का साइज बड़ा होगा वैसे वैसे बाइंडिंग एनर्जी बढ़ेगी। भाई न्यूक्लियस जैसे का साइज बढ़ता जाएगा बाइंडिंग एनर्जी उसकी बढ़ती जाएगी। लेकिन अब बाइंडिंग एनर्जी उसकी बढ़ गई, लेकिन जो न्यूक्लियॉन है उनको होल्ड करने के लिए ज्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि सब न्यूक्लियॉन दूर दूर हो गए हैं। तो जैसे जैसे न्यूक्लियस का साइज बढ़ता जाएगा बाइंडिंग एनर्जी तो बढ़ती जाएगी, लेकिन बाइंडिंग एनर्जी अकेले बढ़ने से ये नहीं पता चलता है कि न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी बढ़ी, क्योंकि बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ज्यादा होने, मतलब ओवरऑल बाइंडिंग एनर्जी तो ज्यादा होगी, लेकिन पर न्यूक्लियॉन जो बाइंडिंग एनर्जी है कि एक न्यूक्लियॉन को बांधने के लिए जो एनर्जी चाहिए होती है उसकी वैल्यू क्या पता घट जाए। तो अगर उसकी वैल्यू घट जाएगी तो न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी कम हो जाएगी। मतलब बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन ये न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी बताता है। इसको कुछ इस तरह से आप समझें, जैसे अगर आप जीडीपी देखें, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट देखें, तो आप इंडिया का जीडीपी और इंग्लैंड का जीडीपी देखें तो किसका ज्यादा होगा? इंग्लैंड का ज्यादा होगा या इंडिया का ज्यादा होगा? इंडिया का ज्यादा है भाई, जीडीपी जो है वो इंडिया का ज्यादा है इंग्लैंड के मुकाबले। तो क्या इंडिया का जीडीपी समझ रहे हैं ना, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो टोटल वर्थ प्रोड्यूस होती है देश में उसे जीडीपी कहते हैं। तो इंडिया का जीडीपी मान लेते हैं कि इंग्लैंड से अगर ज्यादा है तो कौन सा देश, हम ऐसा कह सकते हैं कि इंडिया ज्यादा खुशहाल है या इंग्लैंड ज्यादा खुशहाल है? इंग्लैंड ज्यादा खुशहाल है, क्योंकि उसके अंदर जो इनकम है वो तो इंडिया की ज्यादा है, लेकिन पर पर्सन जो इनकम है वो किसकी ज्यादा है? वो इंग्लैंड की कई कई गुना ज्यादा होगी, ठीक है। पर पर्सन जो इनकम होगी वो इंग्लैंड की कई गुना ज्यादा होगी, क्योंकि जैसे मान लीजिए दोनों का जैसे जीडीपी जो है वो सपोज करिए कि 2 ट्रिलियन है, 2 ट्रिलियन है। अब इंडिया की पॉपुलेशन से इसको डिवाइड कर देंगे, पॉपुलेशन से डिवाइड करते ही बहुत बुरी तरह से ये फॉल हो जाएगा, ठीक है। और इंग्लैंड की अगर पॉपुलेशन से डिवाइड करेंगे तो पर कैपिटा इनकम पे ज्यादा कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो पर कैपिटा इनकम जो होती है वो पर कैपिटा इनकम ही बताती है कि देश के नागरिक कितने खुशहाल हैं। ओवरऑल जो जीडीपी है, भाई पॉपुलेशन बहुत ज्यादा होगी तो जीडीपी ज्यादा होगा ही, लेकिन पर पर्सन जो है वो अगर जैसे इंडिया के अंदर जो इतनी ज्यादा पॉपुलेशन है उसकी वजह से जो मतलब पर पर्सन एक आदमी की इनकम है बहुत कम है। और इंडिया में भी आप यूपी बिहार को देख लें, आधा तो यही है। मतलब अगर आप इंडिया की पॉपुलेशन से यूपी बिहार को काट के अलग कर दें, मान लीजिए यूपी बिहार को, तो इंडिया तुरंत से तुरंत का तुरंत जो है डेवलप्ड कंट्री बन जाएगा। जानते हैं कि नहीं?
यूपी और बिहार दो स्टेट को आप हटा दीजिए इंडिया से, पाकिस्तान जैसे अलग आजाद हुआ था वैसे इनको आजाद कर दीजिए, वैसे भी आजाद ही है ये, मतलब <laughs> कोई इनमें नियम कानून नहीं लगता है, लेकिन इनको अगर आप अलग कर दीजिए ना तो होता क्या है कि इनका जीडीपी बहुत कम है। इंडिया यूपी बिहार वाले कुछ प्रोड्यूस नहीं करते हैं, मतलब ये बस नेतागिरी करते हैं। तो लेकिन ये है कि जीडीपी बहुत कम है और लेकिन पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है। तो ओवरऑल जो इंडिया में जितना भी मतलब जैसे कहते हैं कि ग्रोथ होती है, पूरी पूरी ग्रोथ ये लेके पूरा नीचे बैठ जाते हैं, मतलब इतना ज्यादा पॉपुलेशन ज्यादा है और इनका अपना कोई कंट्रीब्यूशन है नहीं, इनका ये तो बंबई जाते हैं कमाने, अदरवाइज मत लीजिएगा, मैं भी यूपी का ही हूँ, ठीक है। तो लेकिन आप सब यूपी के हैं ही, बिहार के भी होंगे कुछ लोग, लेकिन जो सच्ची बात है वो यही है। और तो जित मतलब समझ गए ना आप कि पर कैपिटा जो इनकम है या जो पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी वो इंपॉर्टेंट है, जो वो चीज जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि एक पर न्यूक्लियॉन को बांधने के लिए कितनी एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, वो चीज ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है बजाय इसके कि आप जैसे जब मैं आपकी एज में था तो एक टर्म आता था, प्लानिंग कमीशन का टर्म था, बीमारू स्टेट्स, ये सुना है कि नहीं आपने? ये प्लानिंग कमीशन योजना आयोग का शब्द है, मेरा शब्द नहीं है कि कोई बुरा मान जाए। बीमारू स्टेट, बीमारू में कौन कौन था? बी समझ गए, हाँ? बिहार, फिर मध्य प्रदेश, फिर राजस्थान, फिर यूपी। ये प्लानिंग कमीशन ने चार को बीमारू स्टेट मतलब नाम ही रख दिया था ऐसा बेइज्जती करने वाला। तो अब इसमें से क्या हुआ, ये मध्य प्रदेश और राजस्थान तो बाहर हो गए, ये निकल गए, आगे निकल गए, इनका डेवलपमेंट काफी अच्छा हो गया। यहाँ के लोग समझदार थे, मेहनती थे, और हम लोग अभी भी पूरा एकदम झंडा बुलंद किए हुए हैं, ठीक है, सबसे आगे। और उसमें भी मतलब यूपी में पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा जनसंख्या होने की वजह से और लोगों की प्रोडक्टिविटी कम होने की वजह से अभी भी हम लोग मतलब बीमारों के अंदर बचे हुए हैं। अब बीयू बचा है बस, MAR चला गया, मतलब ये दोनों डेवलप हो गए पिछले 20 सालों के अंदर, इनका बहुत तेज डेवलपमेंट हुआ है राजस्थान और मध्य प्रदेश का, क्योंकि वहां रिसोर्सेज तो नहीं है उतने। जैसे राजस्थान हर जगह आप देखोगे कहीं हरियाली नहीं, मतलब जंगल और रेगिस्तान ज्यादा है, लेकिन लोग ज्यादा वहां के समझदार हैं, मेहनती है। उसी तरह मध्य प्रदेश में भी है, लेकिन चलिए खैर, तो मेरे कहने का मतलब यही है कि पर न्यूक्लियॉन जो बाइंडिंग एनर्जी होती है वो न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी बताती है। जितना ज्यादा पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी होगी, न्यूक्लियस उतना ज्यादा स्टेबल होगा। तो ये मैं लिख रहा हूं, इस बात को पहले शब्दों में लिख रहा हूं, per nucleon binding energy is a measure of stability. आप लोग जानते हैं कि नहीं, हमारा जो पर कैपिटा इनकम है पाकिस्तान बांग्लादेश दोनों से कम है। जैसे हम लोग बड़ी बड़ी बातें किया करते हैं ना कि हम ये हैं, सूरवीर हैं, चट्टान तोड़ी हमने, पहाड़ पलटा है, हा? लेकिन पाकिस्तान बांग्लादेश नेपाल का मैं नहीं जानता हूं, ठीक है, लेकिन पाकिस्तान बांग्लादेश दोनों से गरीब है हम लोग। Per nucleon binding energy is a measure of stability of nucleus.
और बांग्लादेश तो बहुत आगे निकल गया है, बांग्लादेश तो मतलब काफी, बांग्लादेश की पाकिस्तान से ज्यादा है। Per nucleon binding energy is a measure of stability of nucleus. Higher is the BE upon A. BE upon A का मतलब पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी, पूरा नहीं लिख रहा हूं मैं। Higher is the BE upon A, higher is the stability, higher is the B upon A, higher is the stability. जितना ज्यादा बाइंडिंग एनर्जी जो है पर न्यूक्लियॉन है, उतना ज्यादा न्यूक्लियस स्टेबल होता है। ठीक है, इसका एक ग्राफ भी बनता है पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी, और उसका ग्राफ मैं इस तरह बना दे रहा हूं। ये इस तरफ Z है और इस तरफ BE upon A है। Z का मतलब एटॉमिक नंबर और ये BE upon A का मतलब पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी। ठीक है, तो ये BE upon A जो आता है, इसका जो ग्राफ होता है वो कुछ इस टाइप का होता है। एक्चुअल जो ग्राफ होता है वो जिग जैग होता है, मतलब ऐसे यहां से चालू होगा, थोड़ा ऊपर थोड़ा नीचे, ऐसे जिग जैग होगा। आप बुक्स में देखेंगे, क्योंकि एकदम स्मूथ सा कर्व नहीं होता है। लेकिन हम लोग जब इसको बनाते हैं तो कहो ऐसे जिग जैग बना भी दें, लेकिन मतलब बता तो दिया मैंने आपको कि ग्राफ कुछ इस टाइप से होता है। पहले बढ़ता जाता है, बढ़ता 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 ये मैक्सिमम कहां पे होता है, किसके लिए मैक्सिमम होता है, किसका ही पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी किस एलिमेंट की सबसे ज्यादा है, लोहे की सबसे ज्यादा होती है। Z is equal to 26 पे ये मैक्सिमम होता है और इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू आती है ये आती है 8.75। तो किसी किसी बुक में ये 8.7 रहेगा और किसी किसी बुक में 8.8 भी मिल जाएगा आपको। 8.75 ये वैल्यू आती है, तो मैं 8.7 लिख दे रहा हूं। ये MeV में है, मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। लोहे के लिए जो बाइंडिंग एनर्जी होती है, लोहे का जो न्यूक्लियस होता है वो सबसे ज्यादा स्टेबल होता है। लोहे की पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी सबसे ज्यादा होती है, इसीलिए नेचर में लोहा जो है उतना अबंडेंट भी है, लोहे का न्यूक्लियस बहुत ज्यादा पाया जाता है, क्योंकि एक बार बनने के बाद बने तो सब होंगे, जब शुरुआत हुई होगी तो बने तो हर मेटल होंगे, लेकिन जो ज्यादा स्टेबल होगा वो ज्यादा रुक गया होगा, बाकी कम बचे होंगे। तो लोहे का न्यूक्लियस सबसे ज्यादा स्टेबल होता है और जैसे जैसे जो एटॉमिक नंबर है वो बढ़ता चला जाता है, वैसे वैसे स्टेबिलिटी में कमी आती जाती है, स्टेबिलिटी की वैल्यू कम होती जाती है। ठीक है, बना लीजिए इसको, बना लिया सबने, बना लीजिए, फिर आगे मैं बताता हूं। तो ये पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी का इसके अंदर खेल होता है, बना लें इसको नोट। बातें हैं जो हम लोग यहां से समझ सकते हैं। जैसे कोई भी न्यूक्लियस जो है वो स्टेबिलिटी पाना चाहता है, कोई भी सिस्टम जो है वो स्टेबिलिटी पाना चाहता है, मतलब ये एक प्रकृति का नियम है कि कोई भी चीज जो है वो स्टेबल होना चाहती है। जैसे आप लोग भी इतनी मेहनत कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो, किस लिए कर रहे हो? स्टेबिलिटी के लिए कर रहे हो। स्टेबल हो जाओ कि नौकरी लग जाए, कुछ मिल जाए, रुपया आने लगे, आराम से जिंदगी, इसीलिए तो कर रहे हो ना।
और तो कोई पर ऐसा तो कोई यहाँ मुझे नहीं लगता कि बड़ा फिजिक्स में इंटरेस्ट होगा और बहुत बिल्कुल साइंटिस्ट बनना चाहता होगा, जीवन जान देना चाहता होगा मैथ्स के लिए और वो ये पढ़ रहा हो। ऐसे कम होते हैं, ऐसे लोग भी होते हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन ऐसे कम लोग होते हैं। तो अल्टीमेट जो पर्पस होता है किसी भी चीज का नेचर के अंदर, किसी भी सिस्टम का, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, नॉन मैकेनिकल हो, रियल लाइफ स्टेबिलिटी पाना होता है। तो इसी तरह से न्यूक्लियस भी जो होते हैं वो ज्यादा से ज्यादा स्टेबल होना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि उनकी स्टेबिलिटी बढ़ जाए। तो अब उसमें क्या होता है कि जैसे मान लेते हैं कि कोई बहुत भारी न्यूक्लियस है, भारी न्यूक्लियस है तो उसकी पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी बहुत ज्यादा, बहुत कम होगी। पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग, जैसे मान लेते हैं, आपको समझाने के लिए बता रहा हूं, मान लीजिए Z बराबर 100 का है, ये मतलब कोई ऐसा न्यूक्लियस है जिसका Z 100 है, तो उसकी जो पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी होगी वो इतनी होगी। अगर मान लो 50-50 के दो में टूट जाए वो, तो अगर वो 50-50 के दो में टूट जाएगा तो देखो पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी क्या हो गई, बढ़ गई। पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी बढ़ गई तो वो जो न्यूक्लियस होगा उसकी स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। तो कोई भी बहुत भारी न्यूक्लियस है, कोई बहुत बड़ा अगर न्यूक्लियस है, तो बड़ा न्यूक्लियस है तो वो स्टेबिलिटी पाने के लिए छोटे छोटे न्यूक्लियाई में टूट जाता है। और ये जो टूटने की घटना होती है, इस घटना को हम लोग न्यूक्लियर फिजन बोलते हैं। आगे पढ़ेंगे इसके बारे में, फिजन के बारे में डिटेल में बताऊंगा अभी, लेकिन एक कंसेप्ट आपको, ये ग्राफ बना हुआ है तो वहां से एक कंसेप्ट सिखा दूं कि कोई भी बड़ा न्यूक्लियस है, हैवी न्यूक्लियाई है, मान लीजिए Z बराबर 100 का है, तो उसका जो बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियॉन है वो इतनी होगी, एक न्यूक्लियॉन की इतनी होगी। अगर मान लो 50-50 के दो में टूट गया तो पर न्यूक्लियॉन बाइंडिंग एनर्जी बढ़ जाएगी, तो बाइंडिंग एनर्जी बढ़ जाएगी तो न्यूक्लियस की स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। तो बहुत बड़े बड़े जो न्यूक्लियस होते हैं वो छोटे छोटे न्यूक्लियाई में टूट करके अपनी स्टेबिलिटी को बढ़ाते हैं। ठीक है, ये मतलब एक जैसे नियम वाली बात होगी। जैसे इस बात को आप ऐसे समझ सकते हैं कि कोई बहुत बड़ा परिवार है, पहले पुराने जमाने में, आज के 20, 25, 30 साल पहले गांव में ऐसा होता था, परिवार होता था, उसमें दादाजी भी रहते थे, उनके चार बच्चे भी रहते थे, चारों बच्चों के बच्चे भी रहते थे, ऐसे करके चार बुआ जी भी एक आध दो आके रहने लगती थी, ऐसे करके 50-60 लोगों का परिवार होता था। ऐसा पहले होता था पुराने जमाने में। तो अब लेकिन ये प्रकृति के नियम के विरुद्ध है, नेचर के लॉ के अगेंस्ट है। प्रकृति का नियम जो है वो बहुत बड़े को सपोर्ट नहीं करता, बहुत छोटे को भी सपोर्ट नहीं करता। तो फिर धीरे धीरे करके क्या होता है, स्टेबिलिटी पाने के लिए परिवार टूट जाते हैं। पहले तो क्या होता था, गांव में खेती होती थी तो लोगों का एक जगह रहना मजबूरी होती थी। अब तो क्या है कि भाई सब इधर उधर जहां जहां जिसकी नौकरी पानी है सब वहां वहां चले जाते हैं और न्यूक्लियस अब लेकिन गांव में भी मैं देखता हूं बहुत सारे परिवार होते हैं, खेती साथ में कर रहे हैं, लेकिन तीनों जगह चूल्हा अलग हो जाता है। तो वो स्टेबिलिटी पाने के लिए होता है, मतलब उसका जो बेसिक है, भले उसको आप किसी भी तरह से देखें, लेकिन प्रकृति का जो नियम है वो यही कि बहुत बड़ा सिस्टम अगर होगा तो वो स्टेबिलिटी पाने के लिए छोटे छोटे में टूटने की कोशिश करेगा, और बहुत छोटा सिस्टम होगा ना तो स्टेबिलिटी पाने के लिए वो थोड़ा बहुत बड़ा भी बनने की कोशिश करेगा। जैसे मैं बार बार बोलता हूँ भाई यूपी का रहने वाला, तो यूपी की बात हमको ज्यादा याद आती है। तो जैसे यूपी के बारे में ऐसा कहा जाता है कि यूपी के लोग उतने बुरे नहीं है, मतलब बिहार से अगर कंपेरिजन किया जाए, कोई बुरा मत मानना, ठीक है, मतलब थोड़ा सा तो बेहतर है ऐसा कहा जाता है। तो अगर यूपी में थोड़ी सी अगर समस्या का सुधार करना है तो चार चार इसको उसमें बांट दिया जाए। अगर चार, ऐसा प्रपोजल है, बहुत बार से प्रपोजल आ रहा है, लेता लोग बटने नहीं देते, क्योंकि चार बढ़ जाएगा तो राज किस पे करेंगे, मतलब उनको पूरा इकट्ठे में राज करने का मतलब वो पीएम टाइप की फीलिंग आती है ना सीएम को। यूपी जो है इतना बड़ा है, तो अगर चार में बांट दें ना इसको, चार या तीन चार हिस्सों में बांट दें, तो इसका एडमिनिस्ट्रेशन बहुत अच्छा हो जाएगा। एडमिनिस्ट्रेशन अच्छा हो जाएगा तो वहां से चीजें इंप्रूव होना चालू करेंगी। अब वो बेचारा जो है वो मेरठ से आदमी, ठीक है, मेरठ का आदमी जो है वो लखनऊ में आना पड़ता है उसको, उधर गोरखपुर से और पता नहीं कहां कहां से उसको लखनऊ जाना पड़ता है, तो वो एडमिनिस्ट्रेशन जो है उतना अच्छा नहीं हो पाता। तो बहुत बड़ा कोई सिस्टम है तो वो छोटे छोटे सिस्टम में टूट के स्टेबिलिटी पा जाता है, ठीक है। तो इसको फिजन कहते हैं, फिजन पढ़ाऊंगा मैं आपको। दूसरी एक बात यहां से और आती है कि जैसे मान लीजिए कोई बहुत छोटा न्यूक्लियस है, हीलियम ही है, ठीक है, उसका जो जेड था वो 2 था, ठीक है, तो अब Z 2 था, अब मान लीजिए दो हीलियम न्यूक्लियस बने तो उसका जेड कितना हो गया, 4 हो गया, 4 हो गया तो स्टेबिलिटी क्या हो गई, बढ़ गई। तो बहुत छोटे छोटे न्यूक्लियाई जो होते हैं वो स्टेबिलिटी पाने के लिए एक दूसरे के अंदर फ्यूज हो जाते हैं और फ्यूज होकर के अपनी स्टेबिलिटी को बढ़ा लेते हैं। मतलब बहुत छोटा अगर होगा तो वो स्टेबिलिटी पाने के लिए थोड़ा बड़ा हो जाएगा, बहुत बड़ा होगा तो स्टेबिलिटी पाने के लिए छोटा हो जाएगा। जैसे वही परिवार वाला मैंने एग्जाम्पल दिया कि बड़ा परिवार है, 50 लोग हैं तो छोटे छोटे यूनिट में टूट जाएगा। अब छोटा परिवार जैसे मान लीजिए आपको ले लिया जाए, आपको या जनरल एक मैं बात करूं, अकेले हैं, अकेले रहते हैं, फिर स्टेबिलिटी पाने के लिए आपकी शादी होगी, जब शादी ब्याह होगा तो उससे स्टेबिलिटी तो बढ़ती है ना। लोग कहते हैं नहीं, कल बताया था मैंने आपको ना कि कोई भी बिगड़ गया वो तो कहते हैं शादी कर दो सही हो जाएगा, तो वो शादी करने के बाद वो स्टेबिलिटी आ जाती है, आदमी अपना काम धंधे में लग जाता है जो भी उसको करना है जीवन में। तो ये बहुत छोटा अगर न्यूक्लियाई है तो स्टेबिलिटी पाने के लिए वो बड़ा हो जाता है, बहुत बड़ा न्यूक्लियाई है तो स्टेबिलिटी पाने के लिए छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाता है। ये बात समझ गए। जो जब मिलकर के छोटे छोटे मिलकर बड़ा बनाते हैं तो उसको फ्यूजन कहते हैं, न्यूक्लियर फ्यूजन। और जब बड़ा कोई टूटता है तो उसको फिजन के नाम से जाना जाता है, उसको न्यूक्लियर फिजन के नाम से जाना जाता है। खैर फ्यूजन फ्यूजन के बारे में हम लोग बात करेंगे डिटेल में। तो ये बाइंडिंग एनर्जी की बात रही, ठीक है। अब एक छोटा सा मैं आपको सवाल दे रहा हूं, बहुत छोटा सा कंसेप्चुअल क्वेश्चन है कि एक कोई न्यूक्लियस है P और दूसरा है Q, ये P और Q मिलते हैं और दो नए न्यूक्लियस बनाते हैं R और S। P और Q दो न्यूक्लियाई थे, ये दोनों मिलकर के दो नए न्यूक्लियस बनाते हैं R और S। इस P की बाइंडिंग एनर्जी B1 है, इसकी B2 है, इसकी B3 है और इसकी B4 है, ठीक है। एक की B1 है, एक की B2 है, एक की B3 है। तो इसके अंदर क्वेश्चन है, find the energy released in the process. Find the energy released in the process. ये जो प्रोसेस है इसमें कितनी एनर्जी रिलीज होगी। दो न्यूक्लियाई है P और Q, ये दोनों आपस में मिलकर दो नए न्यूक्लियाई बनाते हैं R और S। तो इस प्रोसेस में कितनी एनर्जी रिलीज होगी ये हमें बताना है।
B3 plus B4 minus B2।
Release कितनी होगी, कितनी एनर्जी निकलेगी ये आपको बताना है। तो बहुत सिंपल सा कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, देखें कोई इसमें ज्यादा सोचने वाली बात ही नहीं। देखो भाई, एनर्जी रिलीज कब होती है? न्यूक्लियस बनता है या न्यूक्लियस को तोड़ा जाता है? कब रिलीज होती है? न्यूक्लियस बनने पे निकलती है या न्यूक्लियस के टूटने पे निकलती है? बनने पे निकलती है। तो बन कौन कौन रहा है? आर और एस। तो आर और एस बन रहा है, तो आर बनेगा तो एनर्जी कितनी रिलीज होगी? B3। S बनेगा तो कितनी रिलीज होगी? B4। तो ये तो एनर्जी रिलीज है। हाँ, लेकिन आपको B1 B2 P और Q को पहले तोड़ना पड़ेगा, तो तोड़ने के लिए आपको देनी पड़ेगी एनर्जी, कितनी देनी पड़ेगी? B1 plus B2। तो रिलीज इतनी हुई, देनी इतनी पड़ी, तो ओवरऑल जो एनर्जी रिलीज है वो कितनी हो जाएगी? B3 plus B4 minus B1 plus B2। ये देखिए क्वेश्चन आपके सामने है। Obtain the binding energy of nitrogen nucleus. Nitrogen का न्यूक्लियस है, उसकी बाइंडिंग एनर्जी आपको निकालनी MeV में from the following data. Data क्या दिया? अच्छा, डेटा में सवाल ऐसे ही आते भी हैं, ऐसा नहीं कि डेटा मैंने जो दिया डराने के लिए दिया है, ऐसे ही सवाल आते हैं जो बाइंडिंग एनर्जी और रेडियो एक्टिविटी में सवाल होते हैं, उनमें इसी तरह के कैलकुलेशन खराब खराब से होते हैं। तो जैसे ये इसके हाइड्रोजन जो है, हाइड्रोजन जो न्यूक्लियस है उसका मास दिया 1.00783, नाइट्रोजन का सॉरी न्यूट्रॉन का मास दिया 1.00876 mu और नाइट्रोजन का मास दिया है 14.00307 mu। ये नाइट्रोजन का मास दिया, नाइट्रोजन न्यूक्लियस का मास ये दिया हुआ है। तो आपको बाइंडिंग एनर्जी निकालनी है। तो इसमें जब भी हमें बाइंडिंग एनर्जी निकालनी है तो बाइंडिंग एनर्जी निकालने के लिए सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, मास डिफेक्ट निकालेंगे। और जैसे अगर मुझे नाइट्रोजन में मास डिफेक्ट निकालना है तो नाइट्रोजन जो है 7 प्रोटॉन और 7 न्यूट्रॉन से मिलकर बना हुआ है। तो अगर मैं नाइट्रोजन न्यूक्लियस का मास डिफेक्ट निकालना चाहता हूं, डेल्टा एम निकालना चाहता हूं, तो डेल्टा एम की जो वैल्यू आएगी वो डेल्टा एम की वैल्यू मैं ऐसे निकाल सकता हूं कि 7 प्रोटॉन का मास प्लस 7 न्यूट्रॉन का मास, कॉन्स्टिट्यूएंट जिससे मिलकर बना है वो है 7 proton plus 7 neutron minus nitrogen nucleus का मास यही होगा इसका बाइंडिंग मास डिफेक्ट। भाई जो नाइट्रोजन का न्यूक्लियस है 7 न्यूट्रॉन और 7 प्रोटॉन से मिलकर बना है, तो ये कॉन्स्टिट्यूएंट का मास हो गया, ये न्यूक्लियस का मास हो गया, सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ओवरऑल मास आ जाएगा। अब 7 प्रोटॉन का मास, इन्होंने हाइड्रोजन न्यूक्लियस का ही मास दिया है इस तरफ, तो अगर हाइड्रोजन न्यूक्लियस की बात करें तो हाइड्रोजन न्यूक्लियस जो होता है प्रोटॉन ही तो होता है, हाइड्रोजन न्यूक्लियस में से इलेक्ट्रॉन निकाल दो तो प्रोटॉन ही होता है। तो इन्होंने हाइड्रोजन न्यूक्लियस का मास दिया है यानी प्रोटॉन का मास दिया है, तो 7 times the mass of proton, proton का मास इसमें आ गया 1.00783, 1.00783 plus 7 times the mass of neutron, 7 into 1.00867, यह आ जाएगा माइनस 14.00307, यह आ जाएगा। 7 times the mass of proton plus 7 times the mass of neutron minus mass of nitrogen nucleus। इसको सॉल्व करेंगे तो किसी ने सॉल्व किया था, किसी ने सॉल्व किया था, ये आएगा सॉल्व करने पर 0.11243 ऐसा आ रहा है, बिल्कुल हाँ ये आ रहा है 0.11243 MU में ये आ जाएगा। तो अब MU में अगर डेल्टा एम की वैल्यू इतनी आ गई तो अब हमें मास डिफेक्ट पता चल गया। अब बाइंडिंग एनर्जी निकालना है तो बाइंडिंग एनर्जी तो हम जानते ही हैं कितना होता है, मास डिफेक्ट इंटू 931.5। तो मोटा मोटा मैं 930 भी ले सकता हूं या 931 भी ले सकता हूं। तो मान लीजिए मैंने 930 ले लिया, तो ये हो जाएगा 0.11243 इंटू 930। फिर इसको सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करने पे लगभग ये 104 के आसपास आ जाएगा, 104 MU। आप चाहें तो और डिटेल में सॉल्व कर लें। चार ऑप्शन अगर बहुत क्लोज रहेंगे तब तो पूरा डिटेल में आपको सॉल्व करना पड़ेगा, ऑप्शन दूर दूर हैं तो आप इस तरह से भी इसको सॉल्व कर सकते हैं अगर दूर दूर ऑप्शन है तो। देखिए बाइंडिंग एनर्जी का एक और सवाल आपके सामने आ गया है। इसमें ये कह रहे हैं calculate the binding energy of alpha particle from the following data. Data दिया हुआ है, हाइड्रोजन एटम का मास दिया हुआ है, न्यूट्रॉन का मास दिया है MU में, और 2He4 atom का मास दिया हुआ है, अल्फा पार्टिकल का नहीं, 2He4 atom का मास दिया है, और ये सारे मासेस इस तरह से दिए गए हैं। अब इसमें जो मैं बताना चाह रहा हूं कि वो भाई ये सब लोग जानते हैं कि अल्फा पार्टिकल क्या होता है। क्या होता है अल्फा पार्टिकल? हाइड्रोजन सॉरी हीलियम से दोनों इलेक्ट्रॉन निकाल दो, हीलियम एटम से दोनों इलेक्ट्रॉन निकाल दो तो हीलियम का जो न्यूक्लियस होता है उसी को हम अल्फा पार्टिकल कहते हैं, हीलियम का न्यूक्लियस। तो अल्फा पार्टिकल की बाइंडिंग एनर्जी आपको निकालनी है, यानी हीलियम न्यूक्लियस की बाइंडिंग एनर्जी निकालनी है। 1H1 atom का मास दिया 1.007825, न्यूट्रॉन का मास दिया 1.008665 और 2He4 atom का मास दिया 4.00260 MU।
तो हम इस क्वेश्चन को करने जा रहे हैं। ये ट्रिकी क्वेश्चन है, मतलब इसके अंदर सिर्फ कैलकुलेशन के अलावा थोड़ा सा और कॉमन सेंस की भी बात आएगी। इसमें अगर हमें मास डिफेक्ट निकालना है तो मास डिफेक्ट जो होगा, ध्यान से देखें, डेल्टा एम जो आएगा वो आएगा 2 times the mass of proton plus 2 times the mass of neutron minus mass of He nucleus. अब लेकिन हमें जो जानकारी दे रखी है ना, वो ये जानकारी प्रोटॉन का मास दिया ही नहीं है। प्रोटॉन का मास के बजाय इन्होंने क्या दिया, एटम का मास दिया हुआ है, तो प्रोटॉन का मास हमें नहीं पता है। हीलियम न्यूक्लियस का मास मैंने लिखा है, लेकिन इन्होंने हीलियम एटम का मास दिया हुआ है, तो हीलियम के न्यूक्लियस और हीलियम एटम के मास में तो फर्क आएगा। तो ये जो इन्होंने दिया है और जो हमें चाहिए उसमें हल्का सा डिफरेंस है, तो उस डिफरेंस को हम कैसे भरेंगे, अब देखिए ध्यान से। ये जो प्रोटॉन का मास है, ध्यान से देखिएगा, इसको मैं लिख सकता हूं मास ऑफ एच एटम, मतलब hydrogen atom minus mass of electron. अगर हाइड्रोजन एटम का मास इन्होंने दिया है, उसमें से एक इलेक्ट्रॉन के मास को कम कर देंगे तो प्रोटॉन का मास आ जाएगा, कोई दिक्कत इसमें? न्यूट्रॉन का मास इन्होंने दिया है, चलो अच्छी बात है, न्यूट्रॉन का मास इन्होंने दे दिया है। हीलियम न्यूक्लियस का मास नहीं दिया है, लेकिन हीलियम एटम का मास दिया है। अगर एटम का मास दिया है तो न्यूक्लियस का मास कैसे निकालेंगे?
Atom
atom के मास में से दो इलेक्ट्रॉनों का मास कम कर देंगे, क्योंकि हीलियम के अंदर दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ये बराबर हो जाएगा मास ऑफ एच एटम,
He
वही He atom, mass of He atom minus 2 times the mass of electron. अब देखिए, लेकिन अच्छी बात क्या है, अच्छी बात यह है कि 2me यहां आएगा और 2me यहां भी आएगा, कट जाएंगे दोनों, चले जाएंगे, और जो अपने पास बचेगा वो बचेगा 2 times the mass of H atom plus 2 times the mass of neutron minus mass of
helium
He atom, जो हीलियम एटम है उसके मास। अब ये तीनों चीजें हमें available है। इलेक्ट्रॉन का मास नहीं दिया था तो 2me से 2me cut गया, और अब ये दिया हुआ हमें H atom का मास दिया है, न्यूट्रॉन का मास दिया है, He atom का मास दिया है। अब ये सारे मासेज यहाँ पे रखते हैं हम डेल्टा एम निकालने के लिए। तो डेल्टा एम निकालने के लिए जब हम ये सारे मासेज यहाँ पुट करेंगे तो 2 times the mass of H atom, H atom का मास कितना दिया था इन्होंने 1.007825 plus 2 times the mass of neutron, neutron का मास इन्होंने दिया था 1.008665, 1.008665 minus mass of He atom, He atom का जो मास आएगा वो कितना हो जाएगा 4.00260, ये डेल्टा एम की वैल्यू आ जाएगी। तो जो मास डिफेक्ट आएगा उसके बराबर जाएगा। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये सॉल्व करने पे किसी ने सॉल्व किया था क्या, कितना आ रहा है
0.010104.
0.01, कविता आपका कितना आया था?
So 0.030380.
हाँ, तो यही आएगा 0.0
030.
030
380.
380, ये MU आएगा मास डिफेक्ट। ये मास डिफेक्ट की वैल्यू आ गई। अब मास डिफेक्ट आ गया तो बाइंडिंग एनर्जी निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, मास डिफेक्ट को 931 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो जो बाइंडिंग एनर्जी आएगी वो आ जाएगी डेल्टा m into 931, ये आ जाएगी। और हम इसको सॉल्व करें अगर 0.03038 इंटू 931, तो ये नियरली जो आता है ये 28 MeV के बराबर आएगा। 931 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 28 MeV के बराबर ये वैल्यू आ जाएगी। 28.3 ऐसे कुछ आती है सॉल्व करने पे, ये आ जाएगी वैल्यू।